नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। ठेंगा दिखाने का मतलब क्या होता है, अगर हम इस चीज़ को बहुत ही प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझना चाहें तो हम रशिया वर्सेस वो सभी देशों का एग्जाम्पल ले सकते जिन देशों ने रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए। उनके दिमाग में कुछ ऐसा था कि अगर वो सारे देश रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा देंगे तो रशियन इकोनॉमी कोलैप्स कर जाएंगी और उनके दिमाग में जो प्लान चल रहा है वो प्लान सक्सेसफुल हो जाएगा। वैसे तो वो सारे देश जिन्होंने रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए थे वो तब भी रशिया के साथ बिजनेस कर रहे थे, लेकिन आज के डेट में वो बहुत ही खुल के बिजनेस करना शुरू कर दिए और हम कह सकते हैं कि आने वाले एक सालों में यूरोपियन कंट्रीज और रशिया के बीच में जो बिजनेसेस थे वो बैक टू नॉर्मल हो जाएंगे। ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, इसको हम इस वीडियो में समझते हैं। ये हमारे सामने डी डब्ल्यू डॉट कॉम का आर्टिकल है जो कि एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसको आप भी पढ़ सकते हैं। इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है कि किस तरीके से जो यूरोपियन कंट्रीज है, खास करके यूरोपियन यूनियन देश, डिपेंडेंट है रशिया के नेचुरल गैस और ऑयल के ऊपर। जब हम इस टाइप के आर्टिकल्स को पढ़ते हैं तो हमें बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। सबसे पहली बात तो हमें बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से रह के चीजों को देखना होता है और उसके बाद हमें कोशिश करना होता है कि हम चीजों को अपने प्रैक्टिकल लाइफ के एग्जाम्पल से समझें। तो फॉर एग्जाम्पल आप ये मानिए कि आप किसी एक लोकेलिटी में रहते हैं और उस लोकेलिटी में आप किसी दुकान के साथ व्यापार करते हैं। तो सपोज that अगर किसी भी कारण से अगर वो दुकान बंद हो जाता है तो यहाँ पे समझाने की जरूरत नहीं है कि आपको कहीं ना कहीं परेशानी होगा और ये भी चांसेस काफी हाई हो जाते हैं कि जिस तरीके से रिलेशन आपके इस दुकान के साथ है उस तरीके से रिलेशन किसी और दुकान के साथ बिल्टअप करने में काफी वक्त लग जाए। और उसके बाद क्या होता है कि जब भी आप कहीं से सामान लाते हैं या ले जाते हैं तो उसका जो डिस्टेंस होता है वो भी काफी मायने रखता है। तो यहाँ पे जो समझाने का मतलब है वो ये है कि यूरोपियन देशों और रशिया के बीच में ऑलरेडी एक वेल एस्टैब्लिश्ड इंफ्रास्ट्रक्चर था जिसके मदद से रशिया यूरोपियन कंट्रीज को ऑयल और नेचुरल गैस सप्लाई कर रहा था। लेकिन किसी के लिए भी इतना आसान नहीं होता है कि उतने बड़े पैमाने पे आप इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करें और बिजनेसेस को नॉर्मल तरीके से आप चलाएं। इसी बीच ये भी काफी चांसेस है कि बहुत सारे यूरोपियन देश जिनको ये फर्क नहीं पड़ता है कि रशिया किसके ऊपर अटैक किया, इन्हीं सब के बीच में बहुत सारे ऐसे यूरोपियन कंट्रीज हैं जो ऑलमोस्ट 90 से लेकर 95% तक वो रशियन ऑयल या नेचुरल गैस पर डिपेंडेंट है। तो आप उन सब देशों के पॉइंट ऑफ व्यू से रह के देखिए और समझिए कि वो सारे देश क्यों नहीं चाहेंगे कि वो रशिया के साथ नॉर्मल बिजनेस करें, क्योंकि यूरोपियन यूनियन एक ग्रुप है तो कितनी बार ऐसा होता है कि आपको कोई डिसीजन लेना पड़ता है उस ग्रुप के दबाव में। उसके बाद हमें एक चीज का और ध्यान रखना है कि रशिया के खास करके जो इकोनॉमिक मिनिस्टर हैं या वैसे डिपार्टमेंट जो रशिया के इकोनॉमी को संभालते हैं, उन सारे ग्रुप में जो लोग काम करते हैं वो काफी दिनों से सेम ग्रुप में है। कहने का मतलब है कि सपोज that किसी एक ग्रुप में फ्रीक्वेंटली मेंबर्स चेंज हो रहे हैं और किसी ग्रुप में जो मेंबर्स है वो चेंज नहीं हो रहे हैं, तो अगर किसी भी ग्रुप में फ्रीक्वेंटली मेंबर्स चेंज नहीं हो रहे हैं तो चांसेस काफी हाई होता है कि वो सारे लोगों को पता है कि एग्जैक्टली आपको इकोनॉमी को कैसे मैनेज करना है। तो अगर हम खास करके रशिया के बारे में बात करें तो इनके बहुत सारे डिपार्टमेंट्स या मिनिस्ट्री में जो व्लादिमीर पुतिन है उनके ट्रस्टेड लोग काम करते हैं जो कि ट्रस्टेड भी हैं प्लस एफिशिएंट भी हैं। और जहां तक बात किया जाए रशिया के इकोनॉमिक मिनिस्ट्री के बारे में, तो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो काफी लंबे दिनों से रशिया की इकोनॉमी को संभाल रहे हैं। तो यहाँ पे जो कहने का मतलब है वो ये है कि उनको ये मालूम पड़ चुका है कि सैंक्शंस के बावजूद आप किस तरीके से अपने देश का जो बिजनेस है उसको नॉर्मल तरीके से करें। अगर आप इसी आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि शायद कभी भी वैसा दिन नहीं आया था जिस दिन यूरोप में रशियन ऑयल या गैस का सप्लाई नहीं हो रहा था। जैसा कि बढ़ चढ़कर भारत रशिया से क्रूड ऑयल परचेस कर रहा था और उसको भारत में रिफाइन करने के बाद उन सभी देशों को बेच रहा था जो देश कल तक रशिया से ऑयल परचेस कर रहे थे। तो यहाँ पे क्या था कि आप डायरेक्टली तो परचेस नहीं कर रहे लेकिन इनडायरेक्टली आप परचेस कर रहे हैं। और ये जो पूरे वॉर को फंड किया गया, इस पूरे वॉर को फंड करने के पीछे जो यूरोपियन कंट्रीज है उनका जो ऑयल और नेचुरल गैस के ऊपर डिपेंडेंसी है उसका भी एक बहुत बड़ा रोल रहा। यूरोपियन यूनियन में टोटल 27 कंट्रीज आते हैं, जो कि अगर आप उस पूरे ग्रुप का देखेंगे तो 34% जो वो पूरा ग्रुप है वो डिपेंडेंट है रशिया के ऊपर। लेकिन अगर आप इंडिविजुअल डेटा चेक करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कोई कोई देश ऑलमोस्ट 90 से लेकर 95% तक डिपेंडेंट है। तो इस चीज को आप सोचिए कि अगर आप एक कंट्री हैं और आप किसी के ऊपर ऑलमोस्ट 90 से लेकर 95% एनर्जी डिमांड के लिए अगर आप डिपेंडेंट है तो आप कभी भी उस देश को नाराज नहीं करना चाहेंगे। वहीं पे अगर आप देखें तो जर्मनी के बहुत सारे ऐसे स्टेटमेंट्स आए हैं जो डायरेक्टली अगेंस्ट है रशिया के, लेकिन उसके बाद अगर बात किया जाए रशियन ऑयल या गैस का तो जर्मनी यहाँ पे सैंक्शंस नहीं लगाता है। नॉर्मली सैंक्शंस का मतलब क्या होता है कि आप किसी भी चीज को रोकना चाहते हैं, लेकिन जिस तरीके से यूरोपियन कंट्रीज रशियन ऑयल और गैस को छोड़ के, या इनफैक्ट आप कह लें कि रशिया से वो सारे चीज आज भी लिए जा रहे हैं जिस चीज का मार्केट में कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। रशिया के पास हेवी इंडस्ट्रीज है, इनके पास प्रोसेस्ड यूरेनियम है और बहुत सारे जो यूरोपियन कंट्रीज है प्लस यूएसए है वो डायरेक्टली रशियन प्रोसेस्ड यूरेनियम को परचेस करते हैं ताकि उनके जो न्यूक्लियर प्लांट्स रहे वो चल सके। तो हमारे पास एग्जाम्पल के तौर पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसको कि हम रख के देख के समझ सकते हैं कि अगर आपका देश मैन्युफैक्चरिंग करता है और बढ़ चढ़कर मैन्युफैक्चरिंग करता है तो कहीं ना कहीं आपके देश के पास वो एक अलग सा एडवांटेज रहेगा जो कि हम साफ देख सकते हैं रशिया के केस में। ये मैं आप लोगों के सामने दो देशों का एग्जाम्पल रख रहा हूं, ऑस्ट्रिया और हंगरी का, जहां पे अगर आप 2013 का स्टेटमेंट देखेंगे तो ऑस्ट्रिया ऑन रिकॉर्ड ये कंफर्म करता है कि वो 98% जो उसके पास गैस इंपोर्ट हो रहा वो रशिया से हो रहा। वहीं पे अगर आप बात करेंगे हंगरी के बारे में तो हंगरी भी रशिया से नेचुरल गैस और ऑयल परचेस कर रहा। ऑन पेपर्स ऐसे दिखाया गया कि हंगरी ने टर्की के साथ एक डील किया, लेकिन अगर आप एक्सपर्ट्स की माने तो वो जो टर्की के साथ जो डील किया है, टर्की के पास भी रशियन ऑयल या नेचुरल गैस ही आ रहा। तो कहने का मतलब है कि किसी न किसी तरीके से कि रशिया का ऑयल या नेचुरल गैस को अगर आप यूज करेंगे तो जो रशिया का रेवेन्यू है वो तो कॉन्टिन्यूअसली जनरेट होता रहेगा। ये हमारे सामने Reuters की खबर है जिसके हिसाब से जो रशियन गैस का एक्सपोर्ट था यूरोपियन कंट्रीज को वो बढ़ गया है, या इसको हम कुछ इस तरीके से देखें कि वो बैक टू नॉर्मल हो गया है। ऑलमोस्ट पूरा का पूरा जो यूरोपियन कंट्रीज है वो एंटायरली डिपेंडेंट है रशिया के ऊपर। और उसके बाद आप सोच के देखिए क्या इतने बड़े बड़े पाइपलाइंस को बिछाना इतना आसान है, और अगर आप इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करते हैं तो उसके लिए बहुत सारे चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। एक तो देश के पास इतने बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने का कैपेसिटी भी होना चाहिए, तो हर कोई वही चीज करता है जो ऑलरेडी पहले से ट्रायल एंड टेस्टेड रहता है। जैसा कि हम देख सकते जो ऑलरेडी एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रखा है रशिया और यूरोपियन कंट्रीज के बीच में। और जब भी हम इस टाइप का कोई भी आर्टिकल्स को पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं इन सारे आर्टिकल्स के बीच में चाइना का नाम जाने अनजाने में आता ही है। अब इसके पीछे का भी वजह है क्योंकि चाइना और रशिया का बॉर्डर लगता है और किसी भी चीज का ट्रांसपोर्टेशन में जितना कम वक्त लगता है उतना ही आपके पास एडवांटेज होता है और उतना ही आपको कम प्राइस पे करना पड़ता है। अगर आप इस मैप को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये है चाइना और रशिया और चाइना के बीच में गैस और ऑयल पाइपलाइन का डेवलपमेंट किया जा रहा, जो कुछ इस रास्ते का इस्तेमाल करके चाइना में पहुंचेगा। तो कहने का मतलब है कि ये जो पूरा रीजन है वो रशिया का है, यानी कि कंप्लीट तरीके से कंट्रोल बाय रशिया है, और ये जो रीजन है वो है चाइना का। तो यहाँ पे इनको किसी भी तरीके से ये डर नहीं रहेगा कि इनके जो गैस पाइपलाइन है या ऑयल पाइपलाइन है उसको किसी भी तरीके से खतरा पहुंचे। लेकिन अगर आप वहीं बात करें ईरान के बारे में तो चाइना के लिए ये बेहद मुश्किल था कि वो ईरान से ऑयल को मंगाता। हालांकि आज भी ईरान के साथ चाइना के ऑयल में बिजनेसेस होते हैं, लेकिन आप इस चीज को देखिए और समझिए कि चाइना के लिए रशिया के साथ बिजनेस करना कहीं ज्यादा आसान है और कम टाइम कंजम्पशन होगा। उसके बाद अगर बात किया जाए ईरान के बारे में तो ईरान के पास भी बढ़ चढ़कर नेचुरल गैस है, लेकिन ईरान के पास उतने अच्छे टेक्नोलॉजी नहीं है जितने अच्छे टेक्नोलॉजी रशिया के पास है। और कहीं ना कहीं रशिया ये नहीं चाहेगा कि वो ईरान को इन सब टेक्नोलॉजी को दे, क्योंकि अगर आप सामने वाला देश को एम्पावर करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको डर होता है कि वो देश कहीं आपके लिए कोई खतरा ना बन जाए इन फ्यूचर। जैसे भारत में इंडियन ऑयल है वैसे ही रशिया में Gazprom है। इनके जो सीईओ है उनका कहना है कि 2027 तक चाइना और रशिया के बीच में एक कंप्लीट तरीके से नेचुरल गैस और ऑयल का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो जाएगा। और आज भी ये जो रूट है इसको साइबेरिया रूट कहते हैं, और आज भी रशिया और चाइना इस रूट का इस्तेमाल कर रहा, लेकिन इन फ्यूचर में इस रूट को और भी डेवलप किया जाएगा। तो हम यहाँ से समझ सकते हैं कि अगर आपके देश के पास इकोनॉमी अच्छी हो और अगर आपके पड़ोसी मुल्क के पास एनर्जी हो या कोई भी ऐसा चीज हो जिसका कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो उसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। और जहां तक बात किया जाए चाइना के बारे में भी, तो चाइना भी अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खूब पैसे इन्वेस्ट करता है और चाइना का भी आज के डेट में ऑलमोस्ट एक मोनोपोली है बहुत सारे चीजों में। और कहने की जरूरत नहीं है कि चाइना को आज के डेट में वर्ल्ड्स फैक्ट्री कहा जाता है। तो अगर आप इन शॉर्ट समझना चाहें इस पूरे आर्टिकल का मतलब तो ये है कि अगर आपका देश बढ़ चढ़कर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे खर्च करता है और अगर आप किसी भी तरीके से सामने वाले देश को अपने पे डिपेंडेंट बना लेते हैं तो कोई आपके ऊपर जितना मर्जी उतना सैंक्शंस लगा ले दिखाने के लिए, लेकिन वो देश तब भी आपके साथ ही बिजनेस करेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.